गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा ये आज आपकी जो एक्टिविटी वर्कशीट है, ये वर्कशीट नंबर फाइव आई है, ये आपकी INGLISH MEDIUM और Hindi MEDIUM दोनों में आई है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सिक्स्थ, सेवेंथ और एट्थ क्लास, तीनों क्लास के स्टूडेंट्स को अभी यही करनी है फ़िलहाल इस वीक। तो ये सिर्फ और सिर्फ INGLISH MEDIUM के स्टूडेंट करेंगे। Hindi MEDIUM वाले डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, वहाँ आपको Hindi MEDIUM की वर्कशीट का लिंक मिल जाएगा, उस पर आप क्लिक करेंगे और वो वीडियो देख के आप Hindi MEDIUM की कर लेंगे, ठीक है। और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स भी इससे कर पाएँ, है ना। या आज आप आज की डेट डालिए, अपना नाम लिखिए, अपने टीचर का नाम लिखिए और इसे हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए क्या लिखा हुआ है, टाइम इज़ प्रीशियस। प्रीशियस माने होते हैं कीमती, जो वक्त है वो बहुत कीमती है। Our teachers guide us to work according to time. हमारे टीचर्स हमें गाइड करते हैं, गाइड करते हैं यानी हमारी रहनुमाई करते हैं, हमें बताते हैं कि हमें सारे काम को क्या करना चाहिए, समय के अनुसार करना चाहिए, यानी वक्त की पाबंदी से करना चाहिए। Clock helps us to do our work on time, यानी कि जो घड़ी है वो हमारी मदद करती है कि हम सारा काम समय पर, वक्त पर कर पाएँ। Let us know, sorry, let us now know more about time. चलिए अब हम क्या करते हैं, टाइम के बारे में ज़्यादा जानते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने यहाँ पे आपको दिया गया है कि one hour is equal to sixty minutes, यानी एक घंटे में वन आवर, एक घंटे में कितने मिनट होते हैं, सिक्सटी मिनट्स होते हैं। ये हम सब लोग जानते हैं, है ना। जब आपकी सुई, जैसे मान लीजिए यहाँ पे ये ट्वेल्व लिखा है, ये थ्री, ये सिक्स और ये नाइन, ऐसे ही लिखा होता है। ये घड़ी की सुई यहाँ से शुरू होती है और लौट के जब दोबारा यहीं पे आती है तो ये एक घंटा माना जाता है, है ना। और एक घंटे में आपके कितने मिनट होते हैं, साठ मिनट होते हैं। आप कहते हैं बारह बज के पाँच मिनट हो गए, फिर आप कहते हैं बारह बज के दस मिनट हो गए, फिर आप कहते हैं बारह बज के पंद्रह मिनट हो गए, इसी तरह से आप कहते हैं साढ़े बारह बज गए, फिर आप कहते हैं पौने एक हो गया, है ना, फिर आप कहते हैं बारह पचपन हो गए, फिर आप कहते हैं अरे ये तो, अ, एक बज गया, है ना। तो इसका क्या मतलब है, देखिए यहाँ बारह पचपन हुए, फिर ये छप्पन, सत्तावन, अट्ठावन, फिर उनसठ, फिर उसके बाद साठ, जैसे साठ होते हैं फ़ौरन अगला टाइम शुरू हो जाता है, एक बज जाता है, दो बज जाते हैं, है ना। फिर हमें ये भी पता है कि एक मिनट में, किसमें, एक मिनट में कितने सेकंड होते हैं, सिक्सटी सेकंड्स होते हैं। अब आपने देखा होगा एक घड़ी में, एक जो आपकी घड़ी होती है उसमें आपकी तीन सुइयाँ होती हैं। कितने हैंड्स होते हैं, जो सुई होती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, हैंड्स कहते हैं ना। तीन हैंड्स होते हैं, जिसमें हम फर्स्ट हैंड जो छोटा वाला होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं कि भाई ये तो आवर का हैंड है, यानी कि घंटे का हाथ है, है। उसके बाद एक लंबा होता है, उसे हम कहते हैं कि ये मिनट हैंड है, है ना, यानी कि मिनट का हाथ है। और एक होता है जो पतला सा इस तरह से होता है जो कॉन्टीन्यूसली चलता ही रहता है, हमेशा घूमता रहता है, है ना, उसे हम कहते हैं कि ये सेकंड की सुई है, है ना। अब तो देखिए यहाँ लिखा हुआ है we have twenty four hour in a day, हमारे पास एक दिन में चौबीस घंटे होते हैं। बिल्कुल ठीक बात है। वी यूज़ ए एम और पी एम, है ना, टू डिफरेंट ट्वेल्व आवर, यानी कि अपने बारह घंटों को अलग और बारह घंटों को अलग करने के लिए हम लोग ए एम और पी एम का यूज़ करते हैं। ये भी आपको पता है, है ना, कि रात के बारह बजे से लेके दोपहर के बारह बजे तक हम बोलते हैं ए एम हो रहा है, और दोपहर के बारह से लेके फिर अगली रात के बारह बजे तक हम बोलते हैं कि पी एम हो रहा है, है ना। देखिए यहाँ लिखा हुआ है लाइक फ्रॉम ट्वेल्व पॉइंट वन, यानी बारह बज के एक मिनट एट नाइट, जब रात के बारह बज के एक मिनट हो रहे होते हैं तब से लेके दोपहर के ग्यारह बज के फिफ्टी नाइन मिनट्स तक क्या रहता है आपका ए एम रहता है। वी यूज़ ए एम, है ना। एंड फ्रॉम उसके बाद दोपहर के बारह बजे से ए, बारह बज के एक मिनट से लेके रात के ग्यारह बज के उनचास मिनट, उन, उनसठ मिनट तक, यानी फिफ्टी नाइन मिनट्स तक रात में हम क्या यूज़ करते हैं, पी एम यूज़ करते हैं, है ना। Example six o'clock in the morning, अगर सुबह के छः बजे की हम बात करें, इज कॉल्ड, इसको हम क्या बोलेंगे, सिक्स ए एम, है ना, कि सुबह के छः बज रहे हैं। And six o'clock in the evening, और अगर हम बात करें छः बजे की शाम की, it's called six P M, तो हम लोग इसे क्या बोलते हैं, शाम के छः बजे, है ना। तो बोलते हैं लेट्स ट्राई, तो चलिए करके देखते हैं। तो अब यहाँ आपको देखिए टाइम दिया गया है और आपको बताना है कि भाई ये ए एम है या पी एम। तो मॉर्निंग में है तो क्या हो जाएगा ए एम, ये देखिए नाइन ओ क्लॉक मॉर्निंग है तो ये क्या हो जाएगा नाइन ए एम, है ना। लेकिन ये सेवन ओ क्लॉक इवनिंग है तो ये क्या हो जाएगा सेवन पी एम। ओके, कर सकते हैं, बहुत इजी है। चलिए आगे चलते हैं। अब यहाँ पे हमें पता है क्या करना है। यहाँ देखिए आपको दिया गया है some task are given below, नीचे कुछ आपको टास्क दिए गए हैं। When you do this work show on a clock, ठीक। फिर जब आप इस इन कामों को करते रहे तो यहाँ पे आप अपने काम को करने का जो समय है वो घड़ी में दर्शाते रहें, ठीक। अब आपसे पूछा जाता है wake up in the morning, सुबह आप क्या बजे उठते हैं, सुबह कितने बजे आप उठते हैं, ठीक। तो अगर आप छः बजे उठते हैं तो आप छोटी हैंड क्लॉक जो है वो बड़ी वाली जो है वो आप बनाएंगे बारह पे, छोटी बना देंगे छः पे कि भाई हम छः बजे उठते हैं, है ना। अब अगर मैं अपनी बात करूँ, मैं उठती हूँ पाँच बजे, तो देखिए मैं ऐसे करके ये बना दूंगी कि भाई मैं तो पाँच बजे उठती हूँ, है ना। या अब जैसे छुट्टी चल रही है तो मैं कभी कभार आठ बजे भी उठती हूँ, तो मैं ऐसे बना दूंगी कि भाई मैं तो आठ बजे उठती हूँ, है ना। तो हमें क्या करना होता है, छोटी सुई बनानी है, जितने बज रहे होते हैं उसकी तरफ हमें करनी होती है छोटी सुई। और जब ब-, जो बारह बज रहे हैं जैसे कि तो बड़ी सुई कहाँ होगी? बारह पे होगी, है ना? तो अब यहाँ पे लिखा है wake up in the morning, आप सुबह कब उठे? तो मैंने लिख दिया सिक्स ए एम कि मैं सुबह छः बजे उठी, ठीक। अब यहाँ लिखा है स्टडी टाइम एट होम, हम घर में कब स्टडी करते हैं, हम स्कूल की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ आप घर में कब पढ़ने बैठते हैं अपने आप से, है ना। तो मैंने लिखा भाई मैं तो चार बजे से पढ़ाई करने बैठती हूँ, तो मैंने यहाँ लिखा फोर पी एम क्योंकि मैं शाम को चार बजे पढ़ाई करती हूँ, है ना। अब ऐसे प्ले टाइम, भाई प्ले टाइम कब है, तो प्ले टाइम मैं पाँच बजे जाती हूँ खेलने मान लीजिए, तो मैंने लिखा फाइव पी एम क्योंकि शाम में पाँच बजे गई मैं खेलने के लिए, है ना। उसके बाद अब अगर मैं बात करूँ सोने की, यहाँ लिखा है अच्छा स्पेंड टाइम विद फैमिली, अपने फैमिली के साथ आप टाइम कब स्पेंड करते हैं, तो नौ बजे करती हूँ, तो मैंने लिखा नाइन पी एम क्योंकि ये सब काम हमने रात में किए, है ना। सिर्फ सुबह उठने का टाइम जो था वो सुबह का था। या स्टडी अगर मान लीजिए मैं सुबह दस बजे से कर रही हूँ, तो मैं यहाँ लिखूँगी टेन ए एम के भाई मैं सुबह दस बजे से स्टडी करने बैठ गई, पढ़ाई करने बैठ गई, है ना। तो इस तरह से आप लोग इसे कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको कुछ क्लॉक्स दी गई हैं और उसके बाद बोला गया है कि आप क्वेश्चंस के जवाब दीजिए। पहले में देखिए यहाँ आप घड़ी को देख पा रहे हैं, ए बी सी और डी, चार घड़ियाँ आपके पास मेंशन है, है ना। इसमें पहली घड़ी में अगर हम बात करें तो यहाँ बज रहे हैं छः बज के फोर्टी फाइव मिनट। क्या टाइम हो रहा है? छः बज के फोर्टी फाइव मिनट्स हो रहे हैं, है ना। इसके क्यों देखिए, ये देखिए ये छः बजे के लिए सुई जो होगी, छोटी सुई यहाँ होगी, बड़ी सुई यहाँ होगी, छः बज गए, फिर यहाँ इस पे ही आ गई तो ये साढ़े छः हो गए। अब ये सात बजने में पंद्रह मिनट बाकी हैं, है ना, तो यानी छः बज के पैंतालीस मिनट हो रहे हैं। यहाँ पे दोनों सुइयाँ एक के ऊपर एक है, इसका मतलब एग्जैक्टली बारह बज रहे हैं, ठीक है। यहाँ अगर आप देखें तो यहाँ छोटी सुई जो है वो नौ और दस के बीच में है और बड़ी सुई जो है वो तीन पे है, तो हम कह सकते हैं कि भाई यहाँ पे नौ पंद्रह हो रहे हैं, सवा नौ बज रहे हैं, है ना। यहाँ अगर आप देखें तो छोटी सुई जो है वो दो और तीन के बीच में है, तो यानी बज तो दो रहे हैं, ठीक है। और बड़ी सुई जो है वो आपकी छः के पास है, यानी हम लिख सकते हैं टू थर्टी, यानी कि ढाई बज रहे हैं, ठीक। अब यहाँ लिखा हुआ है please answer the following question on the basis of the above depicted clock A B C and D. तो अब आपको जो ऊपर क्लॉक दी गई है उनको देख के आपको जवाब देने हैं। यहाँ लिखा है which clock show two thirty, है ना, वो कौन सी क्लॉक है जिसमें ढाई बज रहे हैं। तो अभी हमने आपको बताया इस क्लॉक में ढाई बज रहे हैं, तो आप लिख लीजिए क्लॉक डी, सिंपल। अब यहाँ लिखा है what time does the clock B show, clock B में क्या टाइम दिख रहा है आपको। सिंपल, आप लिख लीजिए ट्वेल्व ओ क्लॉक, बारह बज रहे हैं, है ना। लास्ट क्वेश्चन आपको लिखा है in which clock two hour forty five minute left to twelve, वो कौन सी घड़ी है जिसमें बारह बजने में दो घंटे पैंतालीस मिनट बाकी है। तो आप लिख लीजिए क्लॉक सी।
क्या लिखेंगे? क्लॉक सी, क्योंकि क्लॉक सी में सवा नौ हो रहे हैं, है ना? पैंतालीस मिनट बाद बज जाएंगे दस, फिर उसके बाद एक घंटे बाद बज जाएगा ग्यारह, फिर एक और घंटे बाद बज जाएगा बारह, तो दो घंटे हो गए बारह बजने में और पैंतालीस मिनट, है ना? तो कौन सी क्लॉक है जिसमें बारह बजने में दो घंटे पैंतालीस मिनट बाकी है? तो आप लिख लेंगे क्लॉक सी। यहाँ पे क्लॉक ए का कोई काम नहीं है, ठीक है? तो उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से वर्कशीट समझ में आ गई होगी। अगर कुछ कन्फ्यूजन है तो आप लोग मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हैं, इस वीडियो को दोबारा देख सकते हैं। तो आज की वीडियो को हम यही ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.